चलचित्र अभियान की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। हमारे अभियान का सहयोग करने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं।
सर जी, bjp एक ही मुद्दा उठाती है, हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम।
हम्म
न तो हिंदू खतरे में है न मुसलमान खतरे में है। सरकार bjp के सिर्फ किसान खतरे में है।
कितना प्रतिशत राजपूत इस बार टूट के गठबंधन की तरफ आएगा?
सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट।
चलचित्र अभियान में आपका स्वागत है। हम अभी कैराना लोकसभा क्षेत्र के कैराना लोकसभा क्षेत्र के नौजल गांव में हैं। ये एक राजपूत बहुल गांव है। आम तौर पे आज के दौर में माना जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में खासकर कि योगी आदित्यनाथ के मुख्यमंत्री बनने के बाद कि बहुसंख्यक राजपूत समाज जो है वो आज भाजपा के साथ है, लेकिन इधर आके कहानी कुछ और नज़र आ रही है। आइए बात करें। आप लोग इस बार यहाँ ज़्यादातर लोग नौजल गांव के जो आप लोग यहाँ बैठे हैं, ज़्यादातर लोग राजपूत ठाकुर समाज के ही हैं, सब युवा वर्ग हैं और ठाकुर समाज से ही ज़्यादातर हैं।
सब युवा वर्ग है
आप लोग इस बार कहाँ हैं चुनाव में, किसके साथ खड़े हैं?
गठबंधन के।
ऐसा क्यों?
गन्ने का पेमेंट, पर्ची और आपका आवारा पशु, इनकी बहुत बड़ा समस्या। और अंडरपास, जिस टाइम में बारिश होती है उस टाइम यहाँ पे निकलने के रास्ते हमारा शहर से सब संपर्क कट जा। और सब बहुत सारी समस्याएं हैं, झूठे मुकदमे।
आप आवारा पशुओं की बात कर रहे थे। जब से ये सरकार बनी है तो गौ रक्षा की बहुत बात हुई है, गौ रक्षा, लेकिन उसके बाद कुछ आवारा पशुओं को लेकर आवारा पशुओं को लेकर लोगों में नाराज़गी बहुत है।
फोटो ले सबके।
आवारा पशुओं के बारे में थोड़ा सा बताइए।
हालत बहुत ख़राब है हमारी। दस दस बीस बीस हमारा पशु एक का खेत में घुस जावे हैं, हम निकाल लेंगे दूसरे के में घुसा देंगे, दूसरा निकाल लेगा हमारे में घुसा देगा।
हाँ। हम्म हम्म
ऐसी स्थिति है, हालत बहुत ख़राब है। गेहूं सारे खा के रख दिए, गन्ना बोया वो सारा खा के रख दिया। यो समझो हालत ज़्यादा ख़राब है बस।
तो ये कौन है? ये सांड और गायें आ रही हैं या
हाँ हाँ बस यही है, ये मोदी योगी सांड का ही नहीं है, मोदी योगी अमित शाह भी आजा।
<laughs> मोदी को? अच्छा, मोदी कौन सा है, सांड है या गाय है?
मोदी तो।
नहीं नहीं, जो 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 बड़ा सा है वो मोदी है, जो छोटा है वो योगी है।
हाँ, अच्छा, साथ में अमित शाह भी।
हाँ।
लेकिन यहाँ जैसे इस बार मुख्यमंत्री भी राजपूत समाज से या ठाकुर समाज से हैं योगी आदित्यनाथ, उसके बावजूद भी क्या यहाँ पर क्यों ऐसा गुस्सा है भाजपा से?
ऐसा है सर, भाजपा का जो वोट डालने वाला था वो खराब नहीं हुआ, भाजपा सरकार की नीति अपनी खराब हुई। हर बात पर झूठ बोलना, आप पिछले साल का देख लीजिए, लगभग जो पेमेंट का हिस्सा था बोला इकतीस अक्टूबर को दिला देंगे हम, नहीं मिला। इकतीस नवंबर को दिला देंगे, नहीं मिला। इकतीस दिसंबर को बोल दे, नहीं मिला। अब फिलहाल हमारी फैक्ट्री को पाँच महीने से ऊपर हो गए चलते हो, जो थाना भवन शुगर मिल हैगा और थाना बजाज शुगर मिल और थाने भवन के ही गन्ना मंत्री हैं, लेकिन हमारा आजकल नवंबर का पेमेंट हमें मिला है, लगभग चार महीने पाँच महीने पीछे पेमेंट हमें मिल रहा है। सरकार का बहुत बड़ी रूप से वादा था कि हम चौदह दिन में गन्ना पेमेंट कराएंगे, लेकिन सरकार कोई भी पेमेंट नहीं करा पाई।
यहाँ ये देखा जा रहा है कि इस बार जाट समाज हो, राजपूत समाज हो या कोई भी किसान जो यहाँ पर है, वो गन्ने की पेमेंट को लेकर बहुत नाराज़ हैं और उसके चलते किसान एक बहुत बड़े रूप में भाजपा के ख़िलाफ़ जा रहा है। क्या आपको लग रहा है कि बिरादरीवाद से उठकर इस बार किसान किसान के नाम पर वोट कर रहा है, ना कि जाट और ठाकुर के नाम पर वोट कर रहा है?
देखो सर, जातिवाद अपनी जगह चीज़ है, लेकिन किसान अपनी जगह है।
हम्म
हम किसान हैं, हमारा काम सब किसानी से चलता है। आप देख लीजिए, हमारा पेमेंट पिछले साल नौ से दस महीने बाद मिला। जो सर किसान का क्रेडिट कार्ड बनता है कि किसान ने उसका ब्याज मूल रूप से दिया, बैंक लेंगे नहीं देंगे, नोटिस देंगे, जेल भेज देंगे। जब हमारा दस दस महीने बाद पेमेंट मिल रहा है, हमें कोई ब्याज नहीं मिल रहा, तो हम क्रेडिट कार्ड क्यों भरे, कहाँ से भरे?
बिजली का बिल,
अब आप देख लीजिए, अब यहाँ पे बिजली का बिल इक्कीस हज़ार रुपये बाईस हज़ार रुपये करीब बिजली का बिल है गाँव के अंदर, और बारह से तेरह हज़ार रुपये घर का बिल है। आदमी तीस से पैंतीस हज़ार रुपये तो बिजली के बिल में भाग गए।
हम्म हम्म
पैसा सरकार देगी नहीं। ये मार्च का महीना, बच्चों की फीस, सोसाइटी जमा करनी, खाद के पैसे जमा करने, क्रेडिट कार्ड जमा करने, गन्ना बोना, और पैसा सरकार दिला नहीं पा रही। तो मेन कारण ये है इसका।
मोदी जी ने बोला था कि साल में दो करोड़ नौकरियां देंगे, ये सरकार साल में दो करोड़ नौकरियां देंगे। आप लोग नौजवान हैं, रोज़गार की तलाश में भी होंगे, क्या आपको वो लग रहा है कि दो करोड़ नौकरियां आई हैं, कि आप लोग को वो रोज़गार मिला है? अच्छा,
सबकी नौकरी मिल गई, पेंशन आ गए, सबको रोजगार मिल गया, बहुत बढ़िया काम चल रहे। बच्चों की फीस देने के पैसे नहीं है, घर में राशन लाने के पैसे नहीं है, किसी भी चीज़ के है नहीं। गन, गन्ने से प्रभावित क्षेत्र है, गन्ने का पैसा नहीं आ रहा, लोग भूखे हैं, अपने खर्चे नहीं चला पा रहे, कुछ भी नहीं कर पा रहे।
मैंने
और और चौकी जो चौकीदार है ना, वो चौकीदार हमें हमें दे दिया सबको, अगला अट्ठी लो और गोर्रे भगाओ,
तो एक चीज़ बताइए, इस बेल्ट में बहुत सारे लोग खासकर कि जाट या ठाकुरों में से आर्मी में जाते हैं। अभी पुलवामा का वो हुआ क्या उससे, और मोदी जी कह रहे अभी मैंने एयर स्ट्राइक करवा दिया, ये करवा दिया, पाकिस्तान को जवाब दे दिया, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा क्या?
कोई फर्क नहीं है।
अरे भूखे मर रहे हैं, क्या फर्क पड़ेगा उससे?
हम्म
पैसे तो है नहीं
नहीं इस देश में।
हम्म, एक सेकंड एक सेकंड।
पैसे तो है नहीं, गन्ने का पैसा नहीं आया।
हाँ।
करो जब ये स्ट्राइक, वहाँ क्या हो रहा है उससे बताओ, कोई
हम्म
कहाँ है?
फर्क पड़ेगा? बीस दिन का पेमेंट सारा है इस साल का। ये झूठ इतना बोल रहे हैं ना, इतना झूठ कोई नहीं बोल सकता।
अच्छा, राजा और सचिन के यहीं चल रहे।
सबसे बड़े झूठे हैं, सबसे बड़ी गद्दी पे बैठे हैं।
अरे।
सिर्फ बीस दिन का सारे बैठे, पूछ लो किसी तभी, सिर्फ बीस दिन का इस साल का पेमेंट आया, बताओ हालत क्या होगी, खराब नहीं होगी?
एक बार जो नहीं होश करो भाई।
तो सीधी सी बात है।
सर वो बीस दिन का पेमेंट इसलिए दिया है क्योंकि
ये, ये देश ये देश किसानों का और जवानों का है। जवान सीमा पर मर रहे हैं और किसान के खेत में मर रहे हैं। तीसरा यहाँ कोई चीज़ नहीं है।
फसल बोगा में
फसल पीस रहे नेता हैं, वे इनका खून चूस रहे हैं।
सर जी, bjp एक ही मुद्दा डालती है, हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम।
हम्म
न तो हिंदू खतरे में है न मुसलमान खतरे में है। सरकार bjp के सिर्फ किसान खतरे में है।
आप लोग कह रहे हैं कि क्या भाजपा भाजपा आपके हिसाब से मतलब एक आ, किसान विरोधी सरकार है?
किसान विरोधी सरकार है।
किसान विरोधी है, झूठी सरकार है, झूठ बोल के वादे करे, वोट ली, झूठ कह कह के पंद्रह लाख किसके खाते में आए यहाँ से पूछ लो।
किसान के लिए क्या क्या इन्होंने दो एक वादा किया था दो हज़ार बाईस तक किसान की आमदनी दोगुनी कर देंगे, क्या इन्होंने एक भी पैसा करने पड़ा? छह हजार रुपये एक साल के क्या होता है उससे सर?
हम्म
हमारा पेमेंट टाइम पे दिला दो, हमारे तो वही पैसे पूरे हो गए।
तो आपको छः हज़ार नहीं चाहिए, पेमेंट टाइम पर चाहिए।
नहीं चाहिए सर। सर हमारे दस रुपये करने पे क्विंटल बढ़ते, अगर हम हजार क्विंटल करने पे डालते हैं तो हजार तुम्हारे वैसे ही बढ़ गए थे। हमें क्या जरूरत थी छह हजार की इनकी?
हम्म
टाइम पर पैसा दिला दो, उससे अच्छी क्या क्या चाहिए छह हजार रुपये हमें।
हमें कोई पैसा नहीं चाहिए सरकार से, ना कोई कर्ज माफी चाहिए। हमारे फसलों के रेट सही हो, डीजल डीजल खाद जो साधन है उन पर सब्सिडी हो।
और टाइम पर पैसा मिले।
कि इस बेल्ट में थाना भवन में आ, सुरेश राणा के पीछे भी एक राजपूतों का एक समूह है, बड़ा समूह है। आपको सच सच में क्या लग रहा है कि कितना प्रतिशत राजपूत इस बार टूट के गठबंधन की तरफ आएगा?
सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट।
सत्तर और अस्सी परसेंट के बीच में, ठीक है।